नमस्कार, मैं हूँ पड़ेद अर्विंद गौर्ड, स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल जोतिश विद अर्विंद गौर्ड में आज की चर्चा का विशा है गुरू का 13 सितंबर को मार्गी होना ये 67 डिज, 37 दिनों के लिए मार्गी हो रहे हैं और इसके बाद ये अपनी राशी बदल के मकर राशी में चले जाएंगे जो इनकी नीच राशी है तो वो बात की बात है अभी का प्रभाव ये है कि वक्री चल रहे थे बहुत समय से और 13 तारीक को ये मार्गी जब होंगे तो इसका क्या प्रभाव देखने में आएगा और उससे क्या फाइदे आपको होते हो दिखाए दिएंगे इसी विशे में वीडियो है मुझे अमीद है आपने मेरा इससे पहले वाला एपिसोड देखा होगा जिसमें मैंने ये समझाने का प्रयास किया है कि आप अपनी जनम कुंड़ी में दस्पती कैसा परफॉर्म कर सकता है इनिशेली जनम के समय आपके दस्पती की situation कैसी है आपकी जनम कुंड़ी में इस विशे में वीडियो बनाए मुझे उमीद है आपने वो देखा होगा और आपको समझ आया होगा तो होता यह है कि हम लोग गोचर पे जब बात करते हैं एक्चली उसे देखा जाना चाहिए था जनम कुंडली के साथ से अब जनम कुंडली में कैसा है अगर आपकी समझ में ये बात नहीं आएगी तो गोचर के इस वीडियो का वास्तिक महत्व कम हो जाता है तो उस वीडियो को अगर नहीं देखा है तो उसका नंबर है 151 उसे जरूर देखी फिर इस वीडियो को देखने का आपको ज़्यादा मजाएगा या आप इसका आनंद लेपाएंगे तो शुरू करते एके करके 67 डेज के लिए चेंज आ रहा है 13 सितंबर से उसके बाद ये अपनी राशी बर्द लेंगे और हर एक राशी बर्द का क्या इफेक्टर ये मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा पांच गरहों के कारक होते हैं और तीन इनकी मुख्य द्रष्टिया है पांच ही, साथ ही और नौ ही कोई भी गरह असर कैसे करता है वो जहां बैठता है, वहां उसकी सिचुशन कैसी है कहां कहां देख रहा है कौन गरह उसके साथ बैठ है उनको किन गरहों की द्रष्टी मिल रही है वो किन गरहों को देख रहा है ये तरीका है बात को करने का लेकिन क्योंकि गोचर में हम सिर्फ एक स्टार के उपर बात करते हैं और उसे फाइनल इसलिए मत लेके चलिए क्योंकि वो किवल एक ग्रह से चेंज जो हो सकते हैं वो बताया जारे हैं बाकी के आट घ्रह भी है उनका भी प्रभाव होता है अपनी जनम कुंडली है और डिटेल्ड कुंडियां होती है जो हम पार्शल कुंडियांस भी कहते हैं तो उन सब का उसलिए ऐसा न सूचें कि अगर बहुत अच्छा बताय जा रहा है तो कमाल हो जाएगा और खराब बता पसन वैरी करता जाएगा इसलिए आपको अपनी जान कुंडली में ग्रहब की सिचेशन को समझना जरूरी है और यहीं विशह मैंने 151 नमबर वीडियो जो इससे पहले अपने अपलोड किया है आप उसमें देखेंगे मैंने बताया है तो मेश लगन से शुरू करते हैं और य कोई जिद और वहस नहीं कर रहा है आप चाहें तो राशी से भी देख सकते हैं तो मेश लगन की स्थिति है कि भागे के स्थान पर गुरू स्वगरई हो करके बैठेंगे बागे के स्थान से उनकी पूर्ण द्रश्टी लगन पर पड़ेगी तीसरे घर पर पड़ेगी और उस भाग दोर का उन यात्राओं का आपको रिजल्ड निकलता हो दिखाए देगा आपको फायदा होता हो दिखाए देगा ये चीज़ तो भागे का सपोर्ट मिल रहा है पिता का अशिराद मिल रहा है संदान से सुख मिल रहा है एजूकेशन का फायदा आपको होता हो साफ मार्केट में इंप्रूव होगी इसका भी आपको फायदा देखने में आएगा हर तरीके से ये बड़ा फायदे मंद आपके लिए साबित होने वाला है कोई भी इसमें नुक्सान बिल्कुल नहीं दिखा दीता तो पूरी उमीद है कि मेश लगन वालों के लिए गोचर का ये कुंडली में अच्छी स्थिति है आप उसे निकाल पाए कि हाँ बढ़िया है मेरा दस्पती जनम के समय तो ये प्रभाव बहुत ही अच्छा आपको देखने में आएगा इसका आनन्द आपको प्राप्त होगा तो इसका लाव साफ साफ आपको दिखाई देगा किसी तरह क उपाई की आवशकता नहीं है क्योंकि ये पोजिशन बहुत अच्छी है इसमें किसी तरह की समस्या नहीं आएगी वरशब लगन की बात करते हैं वरशब लगन में आठमे गर में सवगर ही होकर के आएंगे ये भी अपने अपने ग्योग है पर इसका अर्थ होता है सेविं पेइमेंट जिसकी उमीद नहीं थी मिल जाये ऐसा कोई किसी को उधार दिया हो था जो आपको रिटार हो गया या एक ऐसी जगह से आपको अंबीद नहीं थी आपको कुछ और्डर मिल जाए इनी को आप रुका हुँआ धन या गुपत धन या गड़ा हुआ धन मानके चलि पैत्रक संपदा का भी सुख प्राप्त होगा, अपने कोटोंब के साथ तालमिल की सितिया, बोली भाशा का इंप्रूवमेंट भी आपको दिखाए देगा, तो आप इसमें में सुख अनुभव करेंगे, इसके साथ सुखों की बात करते हैं, मा के साथ, मकान के साथ, वाहन के साथ, विदेश यात्राएं, हायर एज्यूकेशन, इस मुद्धे पर भी आपको सुख प्राप्त होगा, तो ये बहुत अच्छी स्थितिया, तरीका ये है कि गोचर में जब कोई ग्रैर चौथे आठ्ट में बारने घर में जाता है, तो उसकी शुबता थोड़ी कम मानी ज दिखेगा, लेकिन जनम कॉनली में ब्रस्पती अच्छा है, तो ये गोचर आपके लिए बहुत फायदिमन साबित होगा, आपको बड़ा अच्छा लगेगा, किसी उपाएगी हैं जरौत नहीं है, यहां सब कुछ ठीक है, फिर भी अगर आप सेफ्टी से चाएं, तो ब्र लगन के लिए एक सुन्दार राजयोग का निर्मान हो रहा है, जिसका नाम हन्स महायोग, बहुत अच्छी सी थी है, यह राजयोग चौथे घर से बनता है, वैवाईक जीवन के सुखों को इंप्रूव करने के लिए, वो बच्चे जो इस वक्त विवा की उम्र के हैं और विवा के लिए प्रयासरत हैं, उनके रिजल्ट आने की जबरदस उम्मीद है, वो बच्चे जो अपनी स्टेटस के लिए, अपने पर्मोशन के लिए कुछ वेट कर रहे हैं, उनके रिजल्ट आने की जबरदस उम्मीद है, जो अपनी इंकम को फर्दर इंप्रूम करने के यह बहुत भागदाल कर रहे हैं, उनके रिजल्ट आई हैं, अब अगर ऐसी स्तिथी ले लो जिन में पहले से ही थोड़ा सा खिच-खिच चल रही है, यानि वयवाईक जीवन थोड़ा तनाव पून है, तो उनका वयवाईक जीवन समलेगा, उसमें अपनापन प्यार बढ़ हो, तो यह चीज़े होंगी सेहत, व्यक्तित, परसनलेटी, वयवाईक जीवन में सुधार, सस्राल वालों के साथ सुधार, अपने कर्म, अपने एफर्ट्स, अपने छोटे भाईवानों साथ आपके तालमिल किस्तितियां, इस सभी कुछ इंप्रूव होता हो, साफ साफ द कहीं भी बैठेगा नुकसाम नहीं देता है, भागय का सौमिय है और भागय से दशम वहाँ में बैठता है, तो भागय की स्थिति, पिता के सुख की स्थिति, डैवी स्थितियां, इश्वर के प्रती, मोह, यह सब भी देखने में आएगा, इसका भी आपको सुख प्राप् होते हैं, वो भी इंप्रूव होते हैं, साफ साफ यहां पर दिखाई दे सकते हैं, खर्चे थोड़ी से बढ़ेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है, आपके पित्रों के साथ, पित्र गलस सब्द है, आपके बुजरों के साथ, आपके कुट्रों के साथ, आपके जो बुज ब्रस्पति अच्छा नहीं है तो आपको भी यानि कर्क लगन वालों को भी शुफल प्राप्त नहीं होंगे। लेकिन जनम के समयं का धुब्रस्पति अच्छा है तो शुफल अवस्य प्राप्त होगा। तो यह चीज़ बहुत जरूरी है, जरूर पिछले वाला वीडियो दियान से देखें, आकलन करें, किसी पर डिपेंड करने की जरूत नहीं है, खुद अपना आकलन करके अपनी वीडियो को समझें, अपनी जनम कुर्ली का समझें उसका आनन्द दीजी, सिंग लगन की बात कर तो क्या करेगा हमारे फैसले लिनी जी सामर्त है, शुब होगी, विचार शुब होंगे, शुद होंगे, शुब विचार होंगे, शुद विचार होंगे, शुद प्रयास होंगे, तो रिजल्ट बहुत अच्छे आएंगे, भागे को इंप्रूव करेगा, पिता के साथ ता में आएगा वो ही आएगा कि जमापुजी भी इंप्रूव होती हुए दिखाए देगी किसी भी तरीके का कोई भी नुकसान होता हो नहीं है जनम के समय अगर आपके कुंड़ी में ब्रस्पती जादा अच्छी हालात में नहीं है तो यह हो सकता है कि आपको उत्तना शुब न बिले नुकसान तो किसी अलब कर नहीं होगा थोड़ा कम शुब मिल सकता है लेकिन अगर जनम के समय में आपका ब्रस्पती अच्छा है तो बहुत शुफल आपको प्राप्त होंगे इस गोचर का आपको आनंद प्राप्त होगा अब बात करते हैं कन्या की कन्या लगन की स् सिथी है इसका लाब यह होगा कि इसकी पूंड द्रश्टी आपके अश्टम बहुपे उपड़ेगी आठ्वें घर से उम्र को इंप्रूव करेगा लेकिन ऐसी कुछ तकलीफें जिसे हम कफ की प्राप्लम कहते हैं बल्गम की समस्थें कहते हैं बढ़ सकते हैं थोड़ा ध जीवन स्थर इंप्रूव होगा उसका लाब आपको मिलेगा थोड़े खर्चे होंगे अच्छे थोड़े अच्छे खर्चे करता है जिन खर्चों को करके सुख की प्राप्ति हो आनंद की प्राप्ति हो अगर आप बच्चे की शादी करते हैं तो आपको सुख मिलेगा अच्छी हैं, शुब हैं, किसी तरह का कोई लुक्सान होता हूँ, यहां पे नहीं दिखाई दी रहा है। अब बात करते हैं, गली में सब्जी वाला सब्जी वेच रहा है, उसकी ब्यवाज रिकॉर्ड हो रही है। अब बात करते हैं, तुला लगन की, तुला लगन की स्थिति है कि तीसरे घर में सब्रही होकर पेट है, अब तीसरा घर हमारे छोटे भाई दोनों के सुखों का, हमारे बहु बल का, हमारे कर्म का, हमारे प्रयास का, हमारी कोशिशों का, हमारे कंदे का कंट्रोलर है, इस सारी स्थिथियां इंप्रूव होगी वैवाइक जीवन तालबेल ठीक होंगे भाग्यू की स्थिथि इंप्रूव होगी वैवाइक जीवन में अगर कोई किसी का टानाव या क्लिश चलड़ा था तो वो भी इंप्रूव होगा अब अगर जन्रम के समय से आपका ब्रस्पति एक तीसरे का और एक शटेगर का इसलिए बहुत जादा चुब फल की उमीद ना रखना लेकिन बुरा कुछ नहीं होगा ये एकदम कन्फार्म है तो थोड़ी सितिक हैं कि लगनेश के साथ भी बहुत अच्छा ताल्मिन नहीं करता ये भी तरीका है बात को देखने का लेकिन जादा फिगर की बात नहीं बहुत अच्छे उमीदें मत बांधियेगा बुरा नहीं है पर बहुत शांदा नहीं है आपको अपने प्रयासों पर ध्यान रखने की जरूत पड़ेगी कर्ण ठीक रहे एफर्स चीग रहे तो रिजल जरू रहेंगी अब आपकरते हैं व्रश भी थोड़ी बहुत समस्या देखने मास सकती है यह भी ब्रस्पति का एक कमाल है स्टेटस इंप्रूव होगा इसमें कोई शक नहीं है सेविंग्स में बढ़ेंगी शत्रों पर कंट्रॉल बढ़ेगा करजेगा कंट्रॉल बढ़ेगा मतलब करजा आप कंट्रॉल कर पाएं वो आपको कफ की प्रॉलम या थोड़ा ओवर फैटी बनाएगा यह देखने मास सकता है तो अपने वजन को समालिए अपनी कोशिचों को समालिए अपनी एक्सरसाइज को ध्यान दीजिए तो यह स्टितियां बिल्कुल ठीक है इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली धनु की बात करते हैं तो लगन नहीं ब्रस्पती का राजयोग बन रहा है अच्छा है जितना भी इंप्रूव कर सकता होगा करेगा सुखों को भी इंप्रूव करेगा स्टेटस को इंप्रूव करेगा पोजिशन को इंप्रूव करेगा भाग्य को पिता के साथ तालमिल को व्यावाइक जीवन को improve करेगा सोच समझ फैसला विचार इस दोरान जो भी फैसली लिये जाएंगे उसके fruitful result एक दिन आपको देखने में मिलेंगे समय जरूर लगता है कोई भी काम हाथों हाथ result नहीं देता है लेकिन अगर at last किसी चीज का result अच्छा आजाता तो हम यह कहते हैं सही मौके पे फैसला लिया उसका result आए तो आपके केस्ट में गोचर बहुत अच्छी स्थिती में अब अगर कल्पना करें ब्रस्पती जनम के समय बहुत अच्छा नहीं है तो भी अच्छा result आएगा अगर बहुत अच्छा है तो फिर तो बहुत अच्छा result आई गई इसमें कोई doubt है नहीं तो वैवाईग जीवन के साफ से विचारों के साफ से फैसले लेने के साफ से संतान के साफ से पढ़ाई के साफ से पिता भाग धर्ब हर मुद्दे पर ये आपको लाब देगा नुकसान होने का तो कोई योग बनता ही नहीं मकर लगम की बात करें तो मकर लगम की स्थिती है कि बारे में घर में सब रही है अब देखो रूल ये कहता है कि चौते में आठ में और बारे में चार-ाट बारे में गोचरम जब ग्रह जाते हैं तो उतना शुफल नहीं दे पाते हैं जितना वो देते हैं और दूसरा यहाँ पर ब्रस्पती की पोजिशन भी खराब है उती सिरो शाटे घर का सौमी है तो यह गोचर बकर वालों के लिए बहुत शुब नहीं है अब अगर जनम के समय से उनके कॉंडली खराब है उनके कॉंडली में ब्रस्पती खराम है या कमजोर है तो यह प्रभाव थोड़ा और नेगेटिव ही होगा पॉजिटिव नहीं होगा जनम के समय बहुत अच्छा है तो यह प्रभाव नीट्रल होगा ज्यादा नेगेटिव नहीं हो भावान की पूजा अर्चना पीले रंगी चीजों का प्रशाद ब्रस्पति देख के मंत्रों के जाब भी किये जा सकते हैं तो इसमें पीली चीज का बड़ा महत्व है पीले कपड़ी भी पहने जा सकते हैं और भावान जी को आप बेसन के लड़ू का या केले का भोग ये लगा सकते हैं ये सर्व माने चीजे हैं सभी को मालूम है इसमें को ऐसी नई वाली बात नहीं है कुम लगन के अगर हम बात करते हैं तो लगन में आमदनी के घर में ग्यार में घर में दसपती स्ववर्ई होकर के बाठेंगे बहुत बड़े अस्तितिये इंकम को इंप्रूब करने के एक से एक नए रस्ते निकलेंगे आप रहत मरतошiste करेंट आपके प्रियास आपके कटों मज़नों के साथ आपके तालमिल की स्थितियां इंप्रोव होंगे संताम के साथ तालमिल का योग बनेगा उन से साथ विचारों में अगर कुछ मद्बीद है तो वो ठीक होंगे इसका भी आपको लाग देखने में आएगा प्लस ये भी एक चीज़ देखने में आसकती है कि आपके फैसले बड़े ठीक हों आप आज जो फैसला लेंगे उसका धूर गाम में प्रणाम शुब देखने मेंगे वो आमदनी बढ़ाने मेंगे वैवाई जिन्दिए में इंप्रोव्मेंट आएगा आपके प्रयास जैने होने होंगे आपके भाईयों के साथ आपके तालमे ठीक होंगे तो खराब नाम की तो कोई भी चीज़ नहीं है तो कुम्ब के लिए ये बहुत अच्छा है अब फिर से एकी बाट जो बार बार क्या रहा हूँ अगर जनम के समय आपके कुंड़ी में ब्रस्पती अच्छा है तो बहुत अच्छा फल प्राप्त होगा अगर जनम के समय आपका ब्रस्पती कमजो रहे तब ये एवरेस से अच्छा फल फिर भी प्राप्त होगा तो नुकसान तो किसी हालत में नहीं होगा लढ़ी लाब. यह बहुत अची स्थिति है, बहुत शोप है, आपको सक्कार आननदा प्राप्त होगा. आखरी लगन हमारे जातीर मील लगन, अब मील लगन की स्थिति है कि फिर से एक राजयोंग का निर्मान हो रहा है, हंसमायोग दशम बहागा. इस राजयोग के लिए सबसे सुंदर घर यही है दस्वा घर बेस्ट है बेहतरीन परफॉर्मिंस आएगी लेकिन रूल फिर से बता देता हूं अगर जनम के समय कुंड़ी में खराब है तो एवरेज हो जाएगा जनम के समय कुंड़ी बहुत अच्छी है तो बहुत अच्छे से रिजल्ट आएंगे तो यह एक इंपॉर्टन चीज थी जो जानना जरूरी था इसका असर क्या एगा जीवन सेहत व्यत्यत स्टेटस इस पर जबरदस्ट प्रव आएगा परिवार के साथ तालमिल के सितियां बोली भाशा आपकी इंप्रूव होने वाली है मां के साथ त प्राइगा आब की हेल्थ इंप्रूव होगी अगर कुछ तकलीफ ही नहीं है तो हेल्थ और फृद्वर इंप्रूव होगी किसी तरीक्या का कोई यहां पर नुकसान होता होाह नहीं दिखाय दिएक सारी स्थितिएं शुब है जनमके समय अगर अच्छा नहीं है आपकी कुंड़ी में बहुत अच्छा है तो बहुत शुफल आपको प्राप्त होंगे यहां सारी लगनों की स्थितियां पूरी हो गई जिन एक दो लगन के लिए उपाई की आवशक्ता थी जैसे तुला और मकर लगन तो मैंने आपको बता दिए बाकी सभी के लिए शुबता है यह गोचर बड़ा शुफल देने वाला है बुरे दिन खतम होंगे आप धीरे धीरे अच्छे दिन आएंगे उसका लाव आपको मिलता हो देखाए देगा अभी निकट भविश्य में सूरे भी अपनी राशी बद लेंगे 16 तारिक से तो उसका भी वीडियो में अपलोड करूँगा उसको भी देखिए और उसका व्यानन दीजिए कोई विशाय जो इसी विशाय के ओपर अगर आपको कोई प्रशन पूछना है तो कमेंट बक्स में जरूर पूछें लोग अपनी परसनल कुंड़ी उसमें लिख देते हैं कि साब हमारी कुंड़ी के अवारे में बताईए ये सुविधा मैं आपको फीस लेकर दे रहा हूँ अब अगर मैं सबके लिए ऐसे ही कुंड़ी देखना शुरू करूँगा तो इतना समय नहीं होता है हमारी भी अपनी मजबूरी है दिल बहुत है सबके लेकर हूँ लेकिन क्या करें जीवन यापन भी दो करना है तो सिद